आज मैं सब बहनों की फर्माईज पर फिर से ढूलक सिखाने के लिए हाजी हूँ तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो श्टार्ट करती हूँ तो यह जैसा कि आप लोग जानते हैं यह उगलियों वाला हिस्सा है और यह थापी वाला हिस्सा है और इस पे थापी बस्ती है थापी इसको बोलते हैं तो जलिए स्टार्ट करते हैं देखिए इन उंगलियों को आप एक दो एक दो एक दो करके बजाएंगे कांटीन्यू हो जाएगी तो इस भाग को वैसे यह पूरा मेरा ढूलक का पेस कहलाएगा यह दोनों पूरा बोलते हैं इसको एक छोटा पूरा और यह बड़ा पूरा तो अब यह पूरा जब और इसको एक साथ हैं तो इसको इयम्या पूरे इस सतय को बेस बोलेंगे जैसे हम लोग कहते हैं ना पूरे बेश के ठापी मारो और फूरे Бेस पर इस पर लगता है तो उसको कहेंगे पूरे बेस पर हांत लगा है तो चलिए स्टार्ट कарते हैं एक दू, एक दो, एक दो, एक दो, एक दो इसतरह मचती है यह टो और यह इस पे ठापी लगती है एक दो तीन चर एक दो तीन चर एक दो तीन चर तो जो सीखिने वाली हमारी बहने है तो पहले प्रेक्टिस करेंगी एक दो तीन चर एक दो तीन चर एक दो तीन चर जैसे कि आप बड़े गौर से देखिए ध्यान से देखिए मैं पूरी पूरी थापी नहीं मार रही हूं कि एक दो तीन चर ऐसे नहीं मार रही हूं तो आप इसकी लाय का ध्यान देखिए देख तो इस तरह से मारेंगे इसको एक लॉंग में नहीं मारेंगे जल्दी से एक दो तीन चा इस तरह मारेंगे और इसको भी इस तरह मजाएंगे तो देखिए दोनों एक साथ हाथ आप लोग देखें लिए देखिए यह बालीवुड इस्टाइल भांगडा भी कहेंगे धागे नाती नकदीना ही चलती है बहुत ही जल्दी सीखने वाली है यह ढूलक आप दो मिनट में अगर भ्यान से सीखेंगे आने को होगा तो एक दो मिनट में ही आ जाएगी तो चलिए ध्यान से मेरे हाथों की सब्सक्राप आप लोग देखिये धागी नातीना कदेन धागी ने तीना कदेन धागी नातीना कदेनी दागी निकलती है देखिए अब आपने देखा धागे नतीनक धीन धागे नती ये तो प्रिक्तित से आपको आएगी पहले तो आपको बेश पे हाँ चलाना सीखना होगा तो आप पहले हाँ चलाएंगी तो आप लोगों की सिखाने की वज़े से की दोनों हाँ ऐसे चलाएंगी तो आप तो बराबर से मार ये देखिए अगर आप उलिया नहीं आपकी चलती है तो भी चलाने की जरूरत नहीं है तब भी आप बजा सकती है दुन को निकाल सकती है जैसे की देखिए ये भांग्रा इस्टाइल है इसको भांग्रा इस्टाइल किते हैं अग इसी की जगे पर अगर कुई लेते हैं जैसे कोई छड़ी अड़ी लेते हैं तो वो छड़ी विल्कुल इसी उंगलियों की जैसे मैंने माल लिये तीन उंगली छड़ी हैं तो देखिए बिल्कुल छड़ी भी ऐसी इसी तरहें डोल पे बजाते हैं जो सो भांगडा बजता है वही दूनाएं यह देखिए मेरे पास अभी छड़ी अवेलिवल नहीं है तो मैंने बजा दी धून वही है यह भांगडा स्टाइल और भांगडा की धूलक आप तो इसी तरह बजेगी चाहें वह कैसे भी बजा सकते चाहें वह लकडी से बजाएं आप अपनी उंगलियों से बजाएं जैसे कि मैंने अभी बजाया है आपको दिखाया है तो आप प्रेक्टिस जरूर करिएगा और आपको जरूर आ जाएगी बिल्कुल आ जाएगी बहुत ही सरल है कोई परिशान चिंता करने की कोई जरूरत नहीं आप मुझसे कई बार पूचेंगी मैं उतनी बार ही बताऊंगी और बस सिंपल है इसमें कुछ भी नहीं है तो मैं फिर से एक बार बताय दे रही हूँ आप फिर से देख लेजिए औ और आप को जो भी हिल्क होगी मैं करूंगी मैं चाहती हूँ आपको धूलक सिकाना मुझे बहुत अच्छा लगा लगेगा कि मैं अपनी तरह किसी को धूलक सिका पाऊं तो इसलिए मैंने आप लोगों की फर्माइस पर ये धूलक लेके आए हूँ और इसकी बस यह है कि आ अपने आप आप हाथ चलने लगेंगे और उसी गाने के अनुसार हाथ चलने लगेंगे जैसा कि आप सुर में गा रही है वैसे ही ताल बजने लगती है तो ये संगीत का ताल मेल है तो ये ऐसे ही बनता है इसको पता नहीं चलता है जैसे ही कि गाना सुरू किया तो ये अप कि और साधार आप बजा सकते हैं जैसे थोड़ा होत घरेलू है तो वह साधार अंगुलियों का ध्यान रखिए आप आप ऊपर से नीचे की तरफ से आप ऊपर की तरफ ना ले जाएं लेज बस इसको ऐसे करना है ना चाह उपर के ऐसे करने की ज़रूरत है ना तो आपको ऐसे आपको सीधे बजाना है तो आप और जो ऐसे बजाते है जो से ऊपर से नीचे को ले जाएंगे तो ऐसी भूने करने लगेगे तो बहुत सी भेने इस तरह से बजाती तो यह आप मेरे ख्याल से तो आप ना करें तो जैसे भी अंगलियां तो डोलक पर जैसे भी चलाना चाहेंगी आप चल जाएंगी लेकिन यह गलत तरीका है यह कहते हैं भांगडा स्टाइल में आप फिर नहीं बजा सकती आप जब नी कोई-कोई गानों में यह बीच में डालनी पड़ती है जब आप बेट धीरें दीमे से करते हैं जैसे कोई गाना उठा मितलब बिल्कुल पॉज नहीं लेते हैं आप कड़ी अगली कहने वाली हैं तो आप इसको ऐसे बजाने लगते हैं तो आप सीख सकते हैं हालां कि कोई इसमें नहीं है कि आप सीखो नहीं आप सीख सकते हैं लेकिन यही तरह जब सी एक ही तरह की ढोलक बजाएंगी भांगरा सीखना चाहेंगी तो अभी इसको फिलाल इस तरह का ना सीखें तो सिर्फ यही चीज़ सीखें इसी तरह से आप सीखेंगी तो कई तरह की ढोलग बाजा सकेंगी यहां बाजा जाल pedals आपको मेरा वीडिब वीडिय कैसा बाए और आजे आयमें आपको वीडियो और लाओ तो आप मुझे कमेंट बाक्स में बता empathy और आपको कैसा लगा तो चलिए आप ये वीडियो यहीं पर बंद करते हैं और आपको कितना समझ में आया क्या आपको नहीं मैंने क्या explain कर पाया और आपको समझ में आया या नहीं explain कर पाया आप comment box बताईए तो मैं कोशिस करूँगी सुधारने की और आपको सिखाने की तो चलिए हैं आप बंद करते हैं यहीं पर और जब आप पताएंगी तब मैं फिर से ऐसे start करूँगी और अगर आपको अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को like करिएगा और चैनल को subscribe करिएगा चलते हैं नमस्त करूँगी